तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप सभी को स्टार प्लस पर आने वाली सीडियल इमली के नई कास्ट के रेल नीम और एज के बारी में बतानी वाली हूँ जोके शायद ही आप सभी जानते होंगे और जानने चाहती हैं तो हमारे वीडियो के साथ थंत तक वनी रहीगा तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और सबसे पहले बात कर लीती है जोकर सीरिल में प्रीता का किरदार निभा रही है उनका रियल नीम रेशमा प्रशान्त है इनका ज़न में 12 अप्रेल 1996 में हुआ था अभी इनकी इनकी subscribe 16 साल है और वेएंजोकर सीरिल में सत्यकाम का करदार निभा रही है उनका रियल नीम विज़रे पर मार है इनका ज़न में 1985 में हुआ था अभी इनकी subscribe 27 साल है और वहीं जोकसीरियल में नर्मदा का किरदार निभा रही है उनका रियल नीम नीतू पांडे है इनका जिन में 27 नमबर 1967 में हुआ था अभी इनकेमर 55 साल है और वहीं जोकसीरियल में दुलारी का किरदार निभा रही है उनका रियल नीम मीना नीथानी है इनका जन 1957 में हुआ था अभी इनके मरे 65 साल है और वहीं जोकर सीरियल में सुन्दर का किरदार निभा रही है उनका रियल नीम कौरव मुकेश है इनका जन में 12 अगस्त 1994 में हुआ था अभी इनके मरे 28 साल है और वहीं जोकर सीरियल में मीठी का किरदार निभा रही है उनका रियल नीम किरन खोजरी है इनका जन में 1984 में हुआ था अभी इनकी वर 18 साल है और वहीं जोकर सीरियल में आरियन का किरदार निभा रही है उनका रियल नीम फेहमान खान है इनका जन में 4 सितंबर 1990 में हुआ था अभी इनकी अमरत 32 साल है और वही जोकल सीरिल में इमली का करदार नीपा रही ही है उनका रियल नीम सुम्बोल तौकर खान है इनका जन में 15 नवंबर 2003 में हुआ था अभी इनकी अमरत 18 साल है और वहीं जोकल सीरियल में मालिनी का करदार निभा रही है उनका रियल नीम मयूरी देश मुख है इनका जन में 3 सितमबर 1992 में हुआ था अब भी इनकी मरत 30 साल है और वहीं जोकल सीरियल में नीला का करदार निभा रही है उनका रियल नीम निलिमा सिंग है इनका जन में 15 जून 1958 में हुआ था तो अब ही इनके मरत 63 साल है और वहीं जोकर सीरिल में चिन्नी का करदार निभा रही है उनका रियल नीम केवा शेफाली है इनका जन में 22 जन्वरी 2016 में हुआ था अब ही इनके मरत 6 साल है और वहीं जोकर सीरियल में अनू का करदार निभारी ही है उनका रियल नीम जोती गोबा है इनका जन में 16 जुलाई 1980 में हुआ था अभी इनके मरे 14 साल है तो अब आप सभी का क्या कहना है और आपको ये सीरियल कैसा लगता है हमें कॉमेंट वोक्स में ज़रूर बताईएगा साथ ही अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करी शेर करी और चानल को सब्सक्राइब करना ना भूली थिन्यवाद